Hello everyone, this is your friend Amiya Alvira. Welcome back to Stairs to Excellence, जहां आपको B.Ed से रिलेटेड वीडियोस मिलती हैं। तो आज के सेशन में हम करने जा रहे हैं gender school and society practice set 1। इसमें हम डिस्कस करेंगे Gender से जुड़े कंसेप्ट और पर्सपेक्टिव्स को। उसके बाद 15 MCQs करेंगे जो हर एक कंसेप्ट को ध्यान में रख के फ्रेम किया गया है, सो that आपको कैसे भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं तो उसका आपको एक आइडिया मिले। और साथ ही में हम सम इंपॉर्टेंट कंसेप्ट को भी कवर करेंगे। तो इस सेशन में हम क्या करने वाले हैं, एक्चुअली Gender के सारे कंसेप्ट्स जो भी है उसको शॉर्ट में समझेंगे, सो that हम क्वेश्चंस पे ज़्यादा फोकस कर सके और उसमें ज़्यादा टाइम दे सके। अगर आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन चाहिए तो लिंक आई बटन पर अवेलेबल है, जहां से आप सारे डिटेल्ड वीडियोस Gender से रिलेटेड, Gender के कंसेप्ट से रिलेटेड देख सकते हो। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। अगर आप हमारे इस चैनल पर न्यू हो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें। वीडियोस पसंद आने पर एंड में लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमारे टॉपिक के साथ, अंडरस्टैंडिंग Gender एंड पर्सपेक्टिव्स। हम Gender को समझने की कोशिश करेंगे और उसके पर्सपेक्टिव्स, उसकी धारणाओं को समझने की कोशिश करेंगे। तो हमारा पहला कंसेप्ट है gender. According to Brown, gender refers to the culturally and socially constructed differences. तो ब्राउन के अकॉर्डिंगली जो Gender वर्ड है, जिसको हम हिंदी में लिंग कहते हैं, वो कल्चरली और सोशली कंस्ट्रक्टेड एक एलिमेंट है, डिफरेंसेस है। ये किन के बीच में ये डिफरेंसेस को देखा जाता है? Between the male sex and the female sex. मतलब एक मेल और फीमेल के बीच का जो डिफरेंसेस है उसको कल्चर और Society ने जनरेट किया है, क्रिएट किया है। इसको आप सिंपली कंस्ट्रक्टेड भी कह सकते हो। तो उस चीज़ को यहाँ पर Gender कंसिडर किया जाता है। तो Gender एक्चुअली में है क्या? ये एक एक्वायर्ड आइडेंटिटी है। मतलब आप एक जो आइडेंटिटी, आपका जो पहचान है वो आप धारण करते हो, और ये धारण जो आप करते हो ये किसके बेसिस पे करते हो? आपके माइंड में, आपके Society में, आपके घर में, आपके कल्चर में जो भी आपको सिखाया जाता है, नर्चर की वजह से आपको जिस तरह से बड़ा किया जाता है, नर्चर किया जाता है, उसके बेसिस पे आप ये जो धारणा है या फिर आइडेंटिटी है उसको आप अक्वायर करते हो। आप किसी भी व्यक्ति का जो Gender है उसको कैसे डिफाइन करोगे? उसके पर्सनैलिटी ट्रेट्स को देखकर, उसके एटीट्यूड्स को देखकर, उसके वैल्यूज़, बिहेवियर, इन सारे चीज़ों को देखकर आप किसी भी व्यक्ति का जो Gender है वो आप आइडेंटिफाई कर सकते हो या फिर आप डिफाइन कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप देखो, एक कंसिडर करो, एक मेल क्या करता है, उसका बिहेवियर किस तरह से रखता है, उसका पोस्चर क्या है, उसका एटीट्यूड किस तरह से होता है, और एक जो फीमेल है उसका एटीट्यूड किस तरह से होता है, ये सारी चीज़ों को आप देखकर पता लगा सकते हो कि Society ने और कल्चर ने क्या रोल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ एक मेल सेक्स के लिए डिफाइन किया है और एक अलग से फीमेल के लिए डिफाइन किया है। तो इसी वजह से जो Gender है ये एक साइकोलॉजिकल कंसेप्ट है जो कि Society और हमारे कल्चर से कंस्ट्रक्टेड है। और हमको Gender के बारे में कौन सिखाता है? हमारी फैमिली ही सबसे पहला हमारा जो Gender आइडेंटिटी है उसको क्रिएट करने में, उसके धारण करने में हमारी मदद करती है। Next topic, Sex. Sex refers to the physiological differences. तो सेक्स का मतलब है जो फिजियोलॉजिकल डिफरेंसेस है उसको यहाँ पर सेक्स कंसिडर किया जा रहा है। इसको भी हम हिंदी में लिंग कहते हैं। In humans the biological sex is determined at birth. जब एक ह्यूमन बीइंग जन्म लेता है, एक इंडिविजुअल जन्म होता है, उस इंसान का जो लिंग है वो कब पहचाना जाता है? जब उसका जन्म होता है तब। Depending upon the external genital organs, internal organs, chromosomes and gonads. ये चीज़ें किस चीज़ के ऊपर डिपेंड करती है, कैसे आप आइडेंटिफाई करोगे? एक्सटर्नल जेनिटल जो ऑर्गन्स होते हैं उसको देखकर, इंटरनल ऑर्गन्स को देखकर, अंदरूनी ऑर्गन्स जो होते हैं, क्रोमोसोम्स और गोनाड्स के बेसिस पे हम ये डिसाइड कर सकते हैं कि जो इंडिविजुअल या फिर मानव जो इंसान जन्म हुआ है वो मेल है या फिर वो फीमेल है। On the basis of this attributes we can say this is a male child और this is a female child. इसी वजह से हम ये बता सकते हैं कि वो जो बच्चे का जन्म हुआ है वो एक मेल चाइल्ड है या फिर एक ये फीमेल चाइल्ड है। तो सेक्स एक्चुअली एक बायोलॉजिकल और फिजियोलॉजिकल डिफरेंस को कंसिडर किया जाता है, रेफ़र किया जाता है, जो एक मेल और एक फीमेल के बीच में होता है। Gender और सेक्स दोनों ही डिफरेंट कंसेप्ट है। Gender एक सोशली और कल्चरली कंस्ट्रक्टेड डिफरेंसेस है मेल और फीमेल के बीच में, वेर एज सेक्स जो है वो बायोलॉजिकल डिफरेंस है मेल और फीमेल के बीच में। जो Gender है वो एक लर्नड माने एक्वायर्ड आइडेंटिटी है, जिसको आप धारण करते हो ऐसी आइडेंटिटी है, और जो सेक्स है ये आपके जन्म के साथ ही डिटरमाइन होता है, तभी ही पहचाना जाता है। जो Gender है, आप किसी भी व्यक्ति का जो Gender है वो कैसे डिफाइन करोगे, कैसे पता लगाओगे? उसके पर्सनैलिटी ट्रेट्स को देखकर, मतलब उसके हाव भाव को देखकर, एटीट्यूड, वैल्यूज़ और उसके बिहेवियर को, इन सारे चीज़ों को देखकर आप किसी भी व्यक्ति का जो Gender है वो आप डिफाइन कर सकते हो। वेरएज जो सेक्स है वो आप कैसे पता लगाओगे? एक इंडिविजुअल का जो एक्सटर्नल और इंटरनल ऑर्गन होता है उसके बेसिस पे, गोनाड्स और क्रोमोसोम्स के बेसिस पे एक पर्सन का जो है सेक्स डिटरमाइन किया जा सकता है। तो अल्टीमेटली क्या है, Gender जो है वो नर्चर की वजह से डिफरेंस होता है और सेक्स क्या है, एक इंडिविजुअल के नेचर के वजह से डिफरेंस जो है वो पता लगाता है। अंडरस्टूड? तो ये दोनों डिफरेंसेस आपको याद रखने हैं कि Gender और सेक्स जो है वो दोनों थोड़ा सा अलग कंसेप्ट है, ठीक है। जो Gender है वो साइकोलॉजिकल कंसेप्ट है, वेरेज जो सेक्स है वो बायोलॉजिकल, जिसको हम फिजियोलॉजिकल डिफरेंस भी कंसिडर कर सकते हैं। Got it? अब बढ़ते हैं हम अपने अगले कंसेप्ट की तरफ, Transgender. ये बहुत ही अहम टॉपिक है, इसको हर कोई ध्यान से सुनना, क्योंकि बहुत लोग आज के डेट में भी ये समझ नहीं पाते कि एक्चुअल में Transgender का जो कंसेप्ट है वो है क्या एग्जैक्टली। तो transgender is an umbrella term used to describe person whose gender identity Gender behaviour और expression does not conform to the behaviour typically associated with the sex they are assigned at birth. मतलब Transgender जो वर्ड है इसको एक अम्ब्रेला टर्म कंसिडर किया जा रहा है। अम्ब्रेला टर्म इसके लिए कंसिडर किया जा रहा है क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे अलग अलग टर्म्स को भी हम इंक्लूड करते हैं। ये टर्म यूज़ होता है उन लोगों के बारे में डिस्क्राइब करने के लिए जिनका जो Gender आइडेंटिटी है, मतलब लैंगिक पहचान है, उनका जो Gender बिहेवियर है, मतलब अगर वो मेल है तो उनका जो बिहेवियर है वो मेल टाइप का नहीं है, या अगर वो फीमेल है उनका जो बिहेवियर है वो थोड़ा सा अलग है, और एक्सप्रेशन जो है वो दोनों, ये तीनों चीज़ कंफर्म नहीं करती है उनके टिपिकली उस सेक्स के साथ में जिसके साथ वो जन्म हुए हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर एक बच्चा जन्म हुआ है मेल सेक्स के साथ लेकिन वो बड़े होके फीमेल के जैसा बिहेव करने लगता है, और एस अगर कोई बच्ची है जो फीमेल सेक्स के साथ जन्म हुई है बट वो बड़े होकर मेल सेक्स जैसा बिहेव करने लगती है, एक लड़के जैसा बिहेव करना स्टार्ट कर देती है, तो इस कंसेप्ट को यहाँ पर Transgender कंसिडर किया जाता है, जहाँ पर जो आपका बर्थ के टाइम पे जो सेक्स है उसके विरुद्ध आप एक्ट करने लगो, बिहेव करने लगो, ठीक है। Gender, Sex and Transgender ये तीनों ही बहुत ही क्रूशियल और सेंसिटिव टॉपिक है। इन तीनों कंसेप्ट के ऊपर ये पूरा सब्जेक्ट जो है Gender School and Society based है, तो आपको ये तीनों कंसेप्ट जो है अच्छे से जानना और समझना बहुत ही ज़रूरी है, तभी आप जो है ये पूरे सब्जेक्ट को समझ पाओगे और आगे आने वाले क्वेश्चंस को भी आप इजीली सॉल्व कर पाओगे। तो चलिए फिर हम आगे बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चंस की तरफ। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, Gender comes from the root Latin word. Gender word को हमने कौन से लैटिन वर्ड से डिराइव किया है, यहाँ पर आपको इन सारे ऑप्शंस में से वो पता लगाना है, मतलब आंसर करना है। तो हमारे ऑप्शंस को हम एक एक करके देखते हैं। A sexus which means gonad, sexus का मतलब क्या है, gonad. B genus meaning type of sort, genus का मतलब क्या है, जहाँ पर आप क्लासीफाई कर रहे हो किसी लोगों के बीच में, ठीक है। C Hermes was the god of male sexuality, जो लैटिन है, ग्रीस है, वहाँ पर जो मेल सेक्सुअलिटी का जो गॉड है वहाँ पर उसको हर्मिस कहा जाता था। And D Aphrodite the goddess of female sexuality, जो फीमेल सेक्सुअलिटी की गॉडेस थी उनको एफ्रोडाइट कहा जाता था। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर कौन सा है, ज़रा ध्यान से देखिए आप क्वेश्चंस को। हमको यहाँ पर बताना है कौन से वर्ड से, कौन से लैटिन वर्ड से हमने Gender को डिराइव किया है, तो ईजिली आप फिर इसको आंसर कर पाओगे। ऑप्शन सी और जो डी है यहाँ पर वो लोग गॉड्स के नेम है, तो ये दोनों तो वर्ड है नहीं। बचता है हमारे पास option A and option B. अब ऑप्शन ए जो है वहाँ पर हमने किसके बारे में बात किया है, सेक्सस। अगर आपको विच मीन्स गोनाड नहीं भी दिया जाएगा तो भी आप इजीली कर पाओगे, क्योंकि यहाँ पर गोनाड्स के बारे में बात कर रहे हैं। तो सेक्सस का मतलब है गोनाड्स। गोनाड्स क्या होता है, कहाँ पर होता है, वो सेक्स में होता है, वो बायोलॉजिकल टर्म है। तो डेफिनेटली ऑप्शन ए भी हमारा आंसर नहीं है। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होता है option B, genus means type of sort, मतलब क्लासीफाई करना, ठीक है। Next question, The individual's external and internal organs, gonads and chromosome determines the person. मतलब एक इंडिविजुअल व्यक्ति का जो एक्सटर्नल और इंटरनल ऑर्गन होता है, गोनाड्स और क्रोमोसोम्स होता है, इनके वजह से एक पर्सन का क्या चीज़ डिटरमाइन किया जा सकता है। ऑप्शंस हैं ए Gender मतलब लिंग, बी Gender आइडेंटिटी मतलब जो आपका लिंगिक पहचान है वो, सी सोशल बिहेवियर, आप Society में लोगों के साथ किस तरह से बिहेव करते हो, अपने आसपास के लोगों के साथ किस तरह से बिहेव करते हो, एंड डी Sex जिसको हिंदी में लिंग कहा जाता है पर ये बायोलॉजिकल टर्म है। तो यहाँ पर हम इंडिविजुअल के एक्सटर्नल और इंटरनल ऑर्गन्स, गोनाड्स, क्रोमोसोम्स के बारे में बात कर रहे हैं। तो ये सब क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो अगर आपको गोनाड्स और क्रोमोसोम के बारे में भी नहीं पता होगा, हमने स्टेटमेंट में क्या इन्वॉल्व किया है, ऑर्गन्स। ऑर्गन्स मतलब क्या होता है, हमारे बॉडी का पार्ट, दैट मीन्स वो बायोलॉजी में आ जाता है, ह्यूमन बॉडी, ठीक है। तो यहाँ पर हम बायोलॉजिकल टर्म के बारे में बात कर रहे हैं। तो इन जो ऑप्शंस हमको मिले इसमें से बायोलॉजिकल टर्म कौन सा है, ऑप्शन डी Sex, क्योंकि Sex क्या है, एक बायोलॉजिकल और फिजियोलॉजिकल डिफरेंस है। और मैंने जब आपको एक्सप्लेनेशन दिया था तभी मैंने आपको बताया था कि एक व्यक्ति का जो Sex है वो हम डिटरमाइन करते हैं उसके जन्म के वक्त, और ये डिटरमाइन कैसे किया जाता है, मतलब पहचाना कैसे जाता है, एक इंडिविजुअल के एक्सटर्नल और इंटरनल ऑर्गन्स के बेसिस पे, गोनाड्स और क्रोमोसोम्स के बेसिस पे। Next question, about 1 to 1.7% children are born with variation in sex characteristics and they cannot be classified as male or female. मतलब लगभग एक से एक 1.7% जो बच्चे हैं उनका जन्म होता है उनके सेक्स कैरेक्टरिस्टिक्स में वेरिएशंस की वजह से, उनके उसके वजह से क्या होता है, उनको क्लासीफाई नहीं किया जाता है कि वो मेल है या फिर फीमेल है, मतलब उनका जो लिंग है वो पहचानना मुश्किल हो जाता है। Such conditions are called as, ऐसे कंडीशन को हम क्या कहते हैं। हमारे ऑप्शंस है इसमें physiological difference, B intersex conditions, C culturally constructed differences and D biological differences. अब जो है यहाँ पर हमको क्या बताना है कि मेल और फीमेल जो है यहाँ पर उसका क्लासिफिकेशन होना मुमकिन नहीं है, पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा ऑप्शन ए है और जो डी है, इन दोनों में हम किस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं, फिजियोलॉजिकल और बायोलॉजिकल डिफरेंसेस के बारे में बात करें, जो मतलब हमारे फिजिकल पार्ट मतलब फिजिकल बॉडी पार्ट जो है तो उससे रिलेटेड है, एंड बायोलॉजिकल जो चीज़ है वो भी सेम फिजिकल चीज़ों से ही रिलेटेड है। तो इसीलिए ये दोनों जो कंसेप्ट है ये यहाँ पर क्या होता है, रॉन्ग है इस टर्म के लिए। तो option A and option D जो है कैंसिल हो गया, बचता है option B and option C. Option C में क्या बात करें हम, कल्चरली कंस्ट्रक्टेड डिफरेंसेस। यहाँ पर हम इजीली बता रहे हैं कि यहाँ पर हम डिफरेंसेस के बारे में बात कर रहे हैं, पर आपके जो क्वेश्चन है उसमें क्या बात कर रहे हैं कि यहाँ पर डिफरेंस बताना मुश्किल है, तो इसलिए ऑप्शन सी भी हमारा आंसर नहीं है। तो बचता है option B, that means option B जो है वो हमारा करेक्ट आंसर है। तो जो लोग, जो बच्चे जिनका हम सेक्स जो है डिटरमाइन नहीं कर सकते, उसका डिफरेंस नहीं बता सकते हैं, उस कंडीशन को हम क्या कंसिडर करते हैं, Inter-Sex Conditions. ठीक है, next question, Which term is used to describe persons whose gender identity does not match to the behavior associated with sex they were assigned at birth? कौन सा टर्म यूज़ किया जाता है उन लोगों को डिस्क्राइब करने के लिए, उन लोगों के बारे में बोलने के लिए जिनका जो Gender आइडेंटिटी है, लैंगिक पहचान है, वो मैच नहीं करता है उनके बिहेवियर से जो उनको सेक्स एसोसिएट किया गया था उनके जन्म के वक्त से। तो यहाँ पर हमारे ऑप्शंस हैं A sex, B transgender, C gender and D genus. तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी Transgender. ऐसे व्यक्ति जिनका जो सेक्स है वो अलग है, उनके आइडेंटिटी के अकॉर्डिंगली उनका बिहेवियर से अलग है, उन लोगों को हम Transgender कहते हैं। Next question, gender involves an array of. Gender क्या इन्वॉल्व करता है, हमारे ऑप्शंस देख लेते हैं। A beliefs, norms, values, nature मतलब भरोसा, धारणा, आपका क्या वैल्यू है, मान है, नेचर क्या है वो। बी सराउंडिंग, हमारे आसपास की जो चीज़ें होती है, एनवायरनमेंट, एक्सपेक्टेशंस, प्रॉपर्टी और राइट्स मतलब अधिकार। C rights, roles, responsibilities and relationship मतलब आपका अधिकार, आपकी जिम्मेदारियाँ, आपका रोल, आपके रिश्ते, ये सब कुछ। D social, cultural, physiological and biological differences मतलब सोशल, कल्चरल, फिजियोलॉजिकल और बायोलॉजिकल जो भेदभाव है, डिफरेंस है, उन चीज़ों को हमको यहाँ पर ध्यान दिया जाता है या फिर Gender में इन्वॉल्व किया जाता है। जब हमने कंसेप्ट को क्लियर आउट किया था, कंसेप्ट के बारे में हम पढ़ रहे थे, तब हमने क्या देखा था कि जो Gender है वो एक साइकोलॉजिकल कंसेप्ट है। जो डिफरेंसेस हैं मेल और फीमेल के बीच में वो सोशली और कल्चरली कंस्ट्रक्टेड है। तो हमारा जो ऑप्शन डी है यहाँ पर हमने इंक्लूड किया है सोशल, कल्चरल और इन्हीं के साथ में हमने फिजियोलॉजिकल और बायोलॉजिकल डिफरेंस को भी इंक्लूड किया है जो कि Gender का पार्ट नहीं है, मतलब जो हमारा ऑप्शन डी है वो रॉन्ग है। ए मतलब बिलीव, धारणा, वैल्यू और यहाँ पर एक और चीज़ आ जाता है वो है नेचर। तो Gender जो है वो नेचर का पार्ट नहीं है, नेचर की वजह से नहीं होता है, वो तो नर्चर की वजह से होता है। बी सराउंडिंग मतलब हम एक्सपेक्टेशन, हमारे आसपास की चीज़ों से इन्फ्लुएंस होता है, एक्सपेक्टेशंस दूसरे लोग हमसे क्या उम्मीदें रखते हैं उसके ऊपर होता है, प्रॉपर्टी, राइट्स, तो ये भी प्रॉपरली इंक्लूड नहीं होता है Gender में। तो बचता है हमारा option C rights, roles, responsibilities and relationships. तो जो रोल्स है या फिर राइट हम कहते हैं, सबसे पहले तो हम राइट को कंसिडर करते हैं, जो एक व्यक्ति का अधिकार है, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, वो परफॉर्म करता है, कैसे वो करेगा, काम करेगा, वो उसके Gender के बेसिस पे मिलता है। दूसरा चीज़ होता है उसका रोल, मतलब वो उसको क्या काम करना है Society में रह के, अपने घर में हो चाहे Society में बाहर हो, कहाँ पर भी हो, तो वो जो रोल है उसकी क्या जिम्मेदारी होगी, उसका क्या अभिनय होगा, मतलब क्या वो एक्ट करेगा, वो भी उसका Gender से इन्फ्लुएंस होता है।
फिर आता है रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, जो भी जिम्मेदारियाँ एक मेल और फीमेल लेती है वो भी Gender से इन्फ्लुएंस होता है। और जो फाइनल है रिलेशनशिप्स, मतलब जो रिश्ते हैं ये भी Gender के द्वारा ही मेंटेन होता है। तो ये जो चारों कंसेप्ट है ये मेंटेन होता है और शेप्ड होता है, मतलब Gender ही इन सारे चीज़ों को इन्फ्लुएंस करता है। ठीक है, तो Gender क्या इन्वॉल्व करता है? Rights, roles, responsibilities and relationships. इसके वजह से इन चारों टर्म्स को हम फोर आर्स के नाम पे भी पॉपुलरली जानते हैं। तो Gender के जो फोर आर होता है, जैसे साइंस में क्या होता है थ्री आर, मतलब क्या होता है रीयूज, रिसाइकल, ऐसा यूज़ करते हैं ना हम। तो सिमिलरली जब हम Gender के कंसेप्ट में फोर आर्स की बात करते हैं तो वहाँ पर आता है rights, roles, responsibilities and relationships. एक एग्जाम्पल के थ्रू हम देखते हैं, एक मेन जो होता है मेल मेंबर, उसका रोल क्या होता है ब्रेड विनर का, मतलब वो बाहर जाकर कमा कर लाएगा अपनी फैमिली को सस्टेन करने के लिए। साइमल्टेनियसली एक फीमेल का क्या रोल होता है, मतलब नर्चरिंग का रोल होता है। उसको घर पे वो क्या कर सकती है, वो अपने बच्चों का पालन पोषण करके उसको बड़ा करना, अगर घर पे कोई बड़े बूढ़े हैं तो उनकी देखभाल करना, घर के लोगों के लिए खाना बनाना, तो ये सारा जो है एक वुमेन का रोल कंसिडर किया जाता है। जिम्मेदारियों की जब बात आती है तो जो डोमेस्टिक रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, मतलब जो घरेलू जिम्मेदारियाँ हैं ये एक वुमेन के कंधों पे होती है, वेरेज जो बाहर की जिम्मेदारियाँ हैं वो एक मेल्स के कंधों पे होती है। फिर जो रिलेशनशिप से जो रिश्ते हैं वो भी मोस्टली ज़्यादातर Gender के वजह से इन्फ्लुएंस होते हैं। Next question, The term dash refers to biological differences between men and women, while the term dash refers to psychological differences such as masculine or feminine and individual feels. तो जो कौन सा टर्म है जो बायोलॉजिकल डिफरेंस एक मेन और वुमेन के बीच में बताता है, साइमल्टेनियसली दूसरा टर्म क्या है, साइकोलॉजिकल डिफरेंस को बताता है, कौन मैस्कुलाइन है कौन फेमिनाइन है। मैस्कुलाइन मतलब मेल, फेमिनाइन मतलब फीमेल। तो ये जो इंडिविजुअल का फीलिंग है इन सारी चीज़ों को डिफाइन करता है। हमारे ऑप्शंस है A sex and gender, B gender and sex, C intersexual transgender, D transgender and intersexual. तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर है option A sex and gender, because हमने सबसे पहले किसके बारे में बात किया, बायोलॉजिकल डिफरेंस। तो यहाँ पर हमारा जो करेक्ट पेयर है सबसे पहला सेक्स आएगा और फिर दूसरा बात क्या आएगा, psychological difference. Psychological difference that means जो Gender से रिलेटेड है इसके लिए। तो हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पर होता है option A. Next question. Psychiatrist John Olivine of Columbia University used the term transgender in 1965 in his work. John Olivine जो कि एक साइकेट्रिस्ट है कोलंबिया यूनिवर्सिटी के, इन्होंने Transgender वर्ड का यूज़ अपने कौन से काम में दर्शाया था, जो इनका वर्क है वो ईयर 1965 में आया था। तो हमारे सामने ऑप्शंस हैं A injustice at every turn, B population and gender, C sexual hygiene and pathology and D stone man into woman. यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर है option C sexual hygiene and pathology.
तो जॉन ओलिवर ने अपनी किताब सेक्सुअल हाइजीन एंड पैथोलॉजी में Transgender वर्ड का यूज़ पहली बार किया था ईयर 1965 में। Next question, a transgender could be a female at birth with being male or a male at birth who identifies with being a female. These two types were referred as, मतलब एक Transgender कौन हो सकता है, एक फीमेल हो सकती है अपने जन्म के वक्त में, पर वो बड़े होकर एज अ मेल फील करने लगती है, और एल्स जन्म के वक्त में वो एक मेल हो सकता है पर बड़े होने के बाद में वह खुद को एज अ फीमेल आइडेंटिफाई करता है। तो ये जो दोनों टाइप है इसको हम क्या रेफर करते हैं? हमने तो पहले यहाँ पर क्वेश्चन में दे दिया है कि Transgender कहा जाता है ऐसे लोगों को जो अपने जो उनका सेक्स है उसके अगेंस्ट में अगर वो कुछ फील करते हैं, कोई आइडेंटिटी जो है वो अक्वायर करते हैं। तो ये जो टर्म है इनको कौन सा टाइप कंसिडर करते हैं हमको ये यहाँ पर बताना है। ऑप्शन है हमारे A lesbians, B gays, C transsexual and D homosexual. Option C हमारा करेक्ट आंसर है Trans-Sexual, बिकॉज जब एक पर्सन को अगर उसके जन्म के वक्त में कोई सेक्स मिला है पर वो उसके अगेंस्ट में बिहेव कर रहा है या उसने कोई आइडेंटिटी जो है वो उसके अगेंस्ट में डेवलप की है, ऐसे लोगों को हम Trans-Sexual कहते हैं। Next question, Which theory was introduced by Sandra Bem in 1981 and further expanded by Carol Martin and Charles Halverson? This theory suggests that children learn what it means to be a male or a female from their interaction with society. कौन सा थियोरी है जो सैंड्रा बेम ने ईयर 1981 में इंट्रोड्यूस किया था, जिसको आगे बढ़ाया गया कैरोल मार्टिन और चार्ल्स हेवर्सन द्वारा। इस थियोरी के अकॉर्डिंगली जो बच्चे हैं वो मेल होना या फीमेल होना क्या होता है, उनके क्या रोल्स होते हैं, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होते हैं, वो सोसाइटी के साथ इंटरेक्शन करने के बाद ही सीखते हैं। तो हमारे ऑप्शंस हैं A symbolic interaction theory. Symbolic interaction theory का मानना है कि सोशल इंटरेक्शन एक डायनामिक प्रोसेस है, लोग अपने बिहेवियर को कॉन्स्टेंटली बदलते रहते हैं, मतलब चेंज करते रहते हैं जैसे जैसे वो न्यू न्यू लोगों के साथ इंटरेक्शन करते हैं। Option B feminist sociologist theory. इस थियोरी का मेन कंसर्न है वुमेन के अधिकारों के लिए लड़ना, उनके हक के लिए आवाज़ उठाना और वुमेन के कंट्रीब्यूशन को हाईलाइट करना, मतलब वुमेन का जो योगदान है सोसाइटी में उस चीज़ को ज़्यादा एम्फेसाइज करना, ज़्यादा बढ़ावा देना। Option B biosocial theory of gender role development. ये थियोरी एक्चुअली कुछ केस स्टडीज़ पे बेस्ड है, जहां ये देखा गया है कि जो नेचर है मतलब जेनेटिक फैक्टर्स और नर्चर मतलब एनवायरमेंटल फैक्टर्स दोनों ही एक बहुत अहम और वाइटल रोल प्ले करते हैं एक व्यक्ति के Gender डेवलपमेंट के प्रोसेस में। इस थियोरी के अकॉर्डिंगली जो बच्चे हैं वो Gender न्यूट्रल होते हैं जब तक वो एज थ्री तक पहुंचते हैं, मतलब जब तक उनका उम्र तीन साल तक नहीं होता तब तक वो Gender न्यूट्रल होते हैं।
वो कॉमनली बिहेव करते हैं। उसके बाद उनका जो पालन पोषण होता है जिस तरह से किया जाता है उसके बेसिस पे वो अपनी जो पहचान है, Gender आइडेंटिटी है, वो एक्वायर करते हैं, उसको धारण करने लगते हैं। Next option D, gender schema theory. इस थियोरी का मतलब है कि जो बच्चे हैं पहले अपनी Gender आइडेंटिटी को फॉर्म करते हैं, उसके बाद में Gender Schema को फॉर्म करते हैं। Gender Schema एक्चुअली में क्या है? Gender Schema उनको बोला जाता है, मतलब Gender से रिलेटेड जो भी बिलीफ है, मतलब धारणाएं हैं, जिसकी वजह से एक इंडिविजुअल का जो बिहेवियर है, आचरण है, वो इन्फ्लुएंस होता है, उसका एक ऑर्गेनाइज सेट है, उसको Gender Schema कहा जाता है। तो इसीलिए इस थियोरी का नाम है Gender Schema Theory. यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर है option D, gender schema theory, जिसके अकॉर्डिंगली जो यहाँ पर सेंड्रा बेम है उन्होंने इस कंसेप्ट को इंट्रोड्यूस किया था, जो कि आगे बढ़ाया गया कैरोल मार्टिन और चार्ल्स हेवर्सन के द्वारा। इसके अकॉर्डिंगली जो बच्चे हैं वो सोसाइटी के साथ इंटरैक्ट करके सीखते हैं कि मेल और फीमेल की क्या अलग-अलग रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, क्या उनकी रोल्स है, कैसा उनका परसेप्शन होना चाहिए, कैसा उनका स्टाइल होना चाहिए, बिहेवियर होना चाहिए। ये सब कुछ ये लोग सोसाइटी के साथ जैसे जैसे इंटरैक्ट करते हैं वैसे वैसे डेवलप करने लगते हैं। तो इस क्वेश्चन में हमने फोकस किया है थियोरीज़ के ऊपर, तो इस क्वेश्चन को ज़रा ध्यान से आप देखना। अगर आपको थियोरीज़ में से कुछ भी कंफ्यूजन है, कोई भी डाउट है, तो आप अपना डाउट कमेंट में ज़रूर पूछिए, हम आपके डाउट्स क्लियर करने की कोशिश करेंगे। आगे आने वाले जो भी थियोरीज से रिलेटेड क्वेश्चन है उसमें भी ज़रूर ध्यान देना, सो that क्या हो जाएगा, हम क्वेश्चंस के साथ साथ में थियोरीज़ को कवर करते हुए चलेंगे तो आपका थियोरी भी कवर हो जाएगा और साइमल्टेनियसली क्वेश्चंस भी होते हुए जाएगा। तो यहाँ पर आपका दोनों कंसेप्ट जो है साथ साथ में क्लियर हो जाएगा। तो आगे बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। Albert Bandura social learning theory explains that. Albert Bandura का जो सोशल लर्निंग थियरी है वो क्या एक्सप्लेन करता है? Options A, gender roles are learn through observation and modelling. जो Gender रोल्स है वो मॉडलिंग और ऑब्जर्वेशन को देखते हुए किया जाता है, सीखा जाता है। B, nature, genetic factors and nurture environmental factors both play a vital role in gender development. जो नेचर है जिसमें मतलब जो जेनेटिक फैक्टर्स एक बच्चे के अंदर है वो, और जो नर्चर है मतलब उसका जो एनवायरमेंटल फैक्टर्स है जैसे उसका पालन पोषण किया गया है, ये दोनों ही उसका जो Gender डेवलपमेंट में उसका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है, प्ले करता है। ये थियोरी का पार्ट है, ये एक्सप्लेनेशन है। C, since our genes are adaptive they hold the key to our behaviour. जैसे जैसे हमारा जो जीन्स है वो थोड़ा बदलने वाला होता है, एडप्टिव होता है, मतलब एडजस्ट करने लायक होता है, तो इसकी वजह से क्या होता है हमारे बिहेवियर में भी चेंजेस आते हैं, जिसकी वजह से हमारा जो बिहेवियर है वो भी बदलते रहता है वक्त के समय समय पे, और हम एडजस्ट करना सीखते हैं जैसा साइमल सिचुएशन रहता है, जैसा एनवायरनमेंट रहता है उसके accordingly.
Option D is concerned about giving a voice to women in society and highlighting the contribution of women. मतलब यहाँ पर ज़्यादा अहमियत वुमेन को दी गई है, जहाँ पर जो वुमेन है उनके आवाज़ उठाना, उनके अधिकारों के लिए लड़ाई करना, उनके हक के लिए आवाज़ उठाने को दिया जाता है और उनका जो योगदान है सोसाइटी के लिए उसको हाईलाइट करने पे फोकस किया जाता है। अब ये जो टर्म्स मैंने आपको एक्सप्लेन किया लास्ट क्वेश्चन में ही आपको मैंने ये सारे जो थियोरीज के नाम से मैंने आपको एक्सप्लेनेशन किया है, तो आपके लिए बहुत ही ईजी होना चाहिए यहाँ पर जो करेक्ट आंसर उसको आइडेंटिफाई करना। तो हमारा करेक्ट आंसर है यहाँ पर option A, gender roles are learned through observation and modelling. तो एल्बर्ट बंडूरा का जो सोशल लर्निंग थियरी है उसके अकॉर्डिंगली जो Gender रोल है वो कोई भी व्यक्ति जो सीखता है ऑब्जर्व करके दूसरे व्यक्ति को, उसको इमिटेट करके, उसका मॉडलिंग करके। बाकी जो ऑप्शन बी है ये मैंने आपको Bio-social Theory में समझाया था, जो जेनेटिक फैक्टर और इन्वायरमेंटल फैक्टर है जहाँ पर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं एक बच्चे के Gender डेवलपमेंट में। ऑप्शन सी जो है इसमें हम Evolutionary Theory का पर्सपेक्टिव जो है उसको बता रहे हैं। एंड जो ऑप्शन डी है ये तो बहुत ही कॉमन है, आप सभी को आना चाहिए, फेमिनिस्ट सोशियोलॉजिकल थियरी के बारे में। इसीलिए जो हमारा ऑप्शन ए है वो था सोशल लर्निंग थियरी का कंसेप्ट। अंडरस्टूड। अब आगे बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। Conflict theory has originated from the writings of dash where he stated that society is a stage on which the struggle of power and dominance are acted out. यहाँ पर मैंने आपको थ्योरी का नाम भी प्रोवाइड किया है इस क्वेश्चन में और साथ ही में बताया है कि एक्चुअल में ये थ्योरी का क्या बिलीफ है, क्या मानना है। तो कॉन्फ्लिक्ट थियोरी जो है इसको किसने ओरिजिनेट किया, मतलब किसने इसको इंट्रोड्यूस किया, जहाँ पर उसने ये कहा है, ही स्टेटेड that कि society is a stage. Society क्या है, एक स्टेज है जहाँ पर लोग स्ट्रगल करते हैं पावर और डोमिनेंस करने के लिए, मतलब कौन ज़्यादा पावरफुल हो सकता है, कौन ज़्यादा दूसरे Gender के ऊपर डोमिनेंट हो सके। तो हमारे ऑप्शंस देखते हैं, A Emile Durkheim, B Karl Marx, C Max Weber and D Herbert Blumer. तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर है option B Karl Marx. Karl Marx एक सोशियोलॉजिस्ट है जिन्होंने ये कॉन्फ्लिक्ट थियरी जो है वो डेवलप किया है। उनके अकॉर्डिंगली सोसाइटी क्या एक स्टेज है जहाँ पर लोग लड़ते हैं, डोमिनेट करने करते हैं, स्ट्रगल करते हैं अपना पावर दिखाने के लिए, अपना डोमिनेंस दिखाने के लिए। Next question, who introduced the basics of symbolic interaction theory by saying that individual act according to their interpretation of the meaning of their world? किसने सिंबॉलिक इंटरैक्शन थियरी को इंट्रोड्यूस किया और उन्होंने ये कहा कि जो इंडिविजुअल है वो जैसे वर्ल्ड के साथ इंटरैक्ट करते हैं उससे वो जो उनके इंटरेक्शन से जो उनका इंटरप्रिटेशन रहता है उसके अकॉर्डिंगली वो धारणाएँ बनाते हैं, पर्सपेक्टिव्स जो है वो डेवलप करते हैं, उसके अकॉर्डिंगली फिर वो एक्ट करते हैं। हमारे ऑप्शंस हैं A Herbert Blumer, B Max Weber, C Frederick Engels and D Albert Bandura. तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर है option B Max Weber. Max Weber एक सोशियोलॉजिस्ट है जिन्होंने सिंबॉलिक इंटरैक्शन थियरी को डेवलप किया था, इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था।
Next question, A boy may be impressed by the way his father or a male relative rides a motorbike and he imitates this behavior. एक लड़का है वो इम्प्रेस होता है किस तरह से उसके जो फादर है वो मोटर बाइक जो है वो चलाते हैं, या फिर उसके कोई और मेल रिलेटिव जो है वो मोटर बाइक चलाता है, उसको देख के वो बहुत ही ज़्यादा खुश होता है और इम्प्रेस होता है, और फिर वो क्या करता है, खुद उस चीज़ को कॉपी करने की कोशिश करता है, imitates his behaviour. This example is based on the theory of, ये एग्जाम्पल कौन सी थियोरी पे बेस्ड है, हमको ये बताना है। यहाँ पर हमारे ऑप्शंस है A the evolutionary theory, B social learning theory, C gender schema theory and D biosocial theory. तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर है option B social learning theory. तो सामने आपको जो एग्जाम्पल मैंने प्रोवाइड किया है वो एग्जाम्पल बेस्ड है सोशल लर्निंग थियोरी पे। जो Evolutionary Theory है इसमें हमने क्या डिस्कस किया था जब हम पिछला आंसर कवर कर रहे थे कि जो हमारा जीन्स है वो एडप्टिव है, जिसके वजह से जो हमारा बिहेवियर है उसका वो एक चाबी के जैसा काम करता है, उसको वो चेंज करने में सबसे ज़्यादा हाथ है उसका, उसका इन्फ्लुएंस होता है। फिर जो Gender Schema Theory है इसमें मैंने आपको क्या बताया था कि जो Gender Schema है वो Gender रिलेटेड जो भी बिलीफ या धारणा है जिसकी वजह से एक इंडिविजुअल का जो बिहेवियर है वो इन्फ्लुएंस होता रहता है, उसका एक ऑर्गेनाइज सेट है। फिर option D biosocial theory. Biosocial theory मैंने आपको क्या समझाया था कि ये इन्फ्लुएंस होता है जो एक बच्चा है वो किस तरह से मतलब मेल कौन सा मतलब रोल उसको आइडेंटिफाई करना है या फीमेल रोल कौन सा वो आइडेंटिफाई करेगा या डेवलप करेगा, ये डिपेंड करता है उसके जेनेटिक फैक्टर्स, उसके नेचर से और उसका नर्चर मतलब एनवायरमेंटल फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है। दैट मीन्स उसका जो Gender डेवलपमेंट है वो नेचर, जेनेटिक फैक्टर और नर्चर एनवायरमेंटल फैक्टर्स में डिपेंड करता है। ठीक है, जब हम थियोरी से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस को कवर करते हैं, डिस्कस करते हैं, तो आप ध्यान दीजिए अच्छे से कि हम उसके ऑप्शंस में जो भी एक्सप्लेनेशन आपको प्रोवाइड करें वो इसके लिए प्रोवाइड करें सो that हम अगर रिपीटेडली अगर आपको समझाते रहेंगे कौन सा थियोरी कहाँ पर काम करता है, किस तरह से उसका कौन सा अप्रोच है, तो इससे क्या हो जाएगा, आपके जो मेजर इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है वो भी क्लियर हो जाएगा। साइमल्टेनियसली अगर आपका कोई भी कन्फ्यूजन रह जाता है किसी भी थियोरी से रिलेटेड वो भी साथ ही में क्लियर हो जाएगा। तो चलिए फिर हम आगे बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। In which year the Supreme Court recognized the third gender as separate from male and female? Third gender किसको हम कहते हैं? एक होता है मेल, एक होता है फीमेल, तो थर्ड Gender कौन हुआ? Transgender, उसको हम थर्ड Gender कंसीडर करते हैं। कौन से ईयर में सुप्रीम कोर्ट ने थर्ड Gender को क्या कंसीडर किया था? सेपरेट, मतलब एक अलग Gender कंसीडर किया था। ठीक है, हमारे ऑप्शंस है A April 2006, B April 2010, C April 2009 and D April 2014। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी अप्रैल 2014 में सुप्रीम कोर्ट ने Transgender को एक थर्ड Gender कंसीडर किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, which bill was introduced for ensuring overall development of the transgender person? कौन सा बिल इंट्रोड्यूस किया गया था जिसके तहत जो Transgender लोग हैं उनके हर एक पहलू को, डेवलपमेंट को हम लोग फोकस करेंगे, जिम्मेदारी उठाएंगे। तो हमारे ऑप्शन है A citizen amendment bill, B the rights of transgender persons bill, C the transgender persons protection of rights act and D none of the above, इनमें से कोई भी नहीं। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर है option B the rights of transgender person bill. आपके माइंड में कंफ्यूजन होगा कि ऑप्शन सी में भी तो हमने Transgender के बारे में बात किया है, पर एक और चीज़ आप देखिए कि ऑप्शन सी है उसमें हमने क्या बात किया है, एक्ट के बारे में बात किया है। मतलब पहले बिल पास होने का, हम क्वेश्चन में क्या पूछ रहे हैं आपको कि कौन सा बिल इंट्रोड्यूस किया गया, हम ये नहीं बोल रहे कि कौन सा बिल जो है वो एज अ एक्ट कंसीडर हो गया है या फिर वो पास ऑन हो गया। जब एक बिल राज्यसभा में पास ऑन हो जाता है उसको वो एक्ट कंसीडर करते हैं, हम उसको एक्ट कहते हैं। तो यहाँ पर जो हमारा ऑप्शन सी है वो एक्ट है और हमारा जो ऑप्शन बी है वो वहाँ पर बिल के बारे में बात कर रहा है और हमारा क्वेश्चन जो है उसमें पूछा गया है बिल के बारे में, इसीलिए हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी। तो हमारा आज का सेशन यहीं पर ख़त्म होता है। अगर आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। अभी तक आप हमारे इस चैनल पे न्यू हो और सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले कि इसका इंतज़ार कर रहे हो, इंपॉर्टेंट वीडियोस छूट जाएंगे आपसे। बेल आइकन को ज़रूर टैप करना सो दैट आने वाले इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको कंटिन्यूसली मिलती रहे और कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन या वीडियो जो है आपसे मिस ना हो जाए। तो चलिए फिर bye, thanks a lot for watching and best of luck to everyone. मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में बहुत ही जल्द।